नमस्कार दोस्तों, ये तेल लगाने से आपके बाल काले, घने, मजबूत और चमकीले बन जाएंगे। तो दोस्तों, ये तेल मैंने अपने घर पे ही बनाया है, घरेलू नुस्खा अपनाकर देख सकते हैं कि ये तेल लगाने से आपका बाल जो झड़ना है वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। जो सफ़ेद बाल से परेशान रहते हैं वो भी बाल आपका काले होने शुरू हो जाएंगे। तो ये तेल आपको नियमित रूप से लगाना है और ये लगाकर आप अपने बालों को स्वस्थ बना सकते हो, चमकीले बना सकते हो और बाल इतने घने और मुलायम भी बना सकते हो। खास करके महिलाओं को ये तेल अक्सर सूट कर जाएगा और महिला लोग के लिए तेल बहुत ही अच्छा है। जैसे कि आंवला का तेल मर्दों और महिलाओं को दोनों को सूटेबल है। दोस्तों, ये तेल आपको सिर्फ सुबह और शाम को लगाना है और पूरे दिन में खाली दो बार लगाओगे तो आपके बाल इतने काले, घने और मजबूत हो जाएंगे। तो दोस्तों, खाली आपको ये रिजल्ट हफ्ते भर में आ जाएगा, 7 दिन के अंदर आपको ये रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। आपके बाल इतने मजबूत हो जाएंगे, जो आपके बाल में ड्राइनेस है वो ख़त्म हो जाएगी, बाल सिल्की बनेंगे, बाल मजबूत बनेंगे और ग्रोथ इतनी जल्दी बनेगी बालों की कि पूछो मत, बाल इतनी तेज़ी से बढ़ने चालू हो जाएंगे। तो दोस्तों, ये तेल किस तरह बनाना है तो आइए इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, आपको क्या करना है कि इस, इसके लिए आपको आंवला लेना है। आंवला आप चाहे कितना भी ले सकते हो, 15 ले सकते हो, 20 ले सकते हो, 25 ले सकते हो, लेकिन मेरे पास कम से कम 15-16 आंवला पड़े थे, वो मैंने ले लिया। तो इसे आपको क्या करना है कि अच्छी तरीके से धो लेना है। धो के फिर अच्छे से कपड़े से साफ करके इसको सुख, थोड़ा सा सुखा देना है। तो दोस्तों, आंवला हमें इसलिए लेना है कि आंवला बालों के ग्रोथ में मदद करता है। दोस्तों, आंवला में कैल्शियम होता है, विटामिन सी होता है, आयरन होता है और फास्फोरस होता है। अगर आंवला यूज़ करेंगे तो आपके बाल हेल्थी रहेगा, क्योंकि यह आपके स्कैल्प को हेल्दी रखेगा। दोस्तों, इसका जो बात की जाए तो आंवला हमेशा यूज़ करते हैं तो उसके बाल कभी सफ़ेद नहीं होंगे। दोस्तों, हमें आंवले का तेल का यूज़ करना है तो इसको पहले समझ लेना चाहिए कि इसे किस तरीके से यूज़ करना है, क्योंकि आंवला में दोस्तों फैसी, फैटी एसिड होता है जो बालों को तेज़ी से बढ़ाता है और बालों को मजबूत करता है और बालों की जो टूटने की समस्या है वो हमेशा खत्म। तो फ्रेंड्स, मैंने 16 से 17 आंवला ले लिए, देख रहे हैं बहुत फ्रेश आंवला है। तो आपको इसको क्या करना है कि ये आंवले को घीसना है, मतलब वो जो कद्दूकस करने वाला आता है उससे अच्छी तरीके से घीस लेना है। उससे क्या होता है कि आपको एकदम प्योर आंवला का जो कद्दूकस किया हुआ वो आपको मिल जाएगा। तो देख रहे हैं इस वीडियो में मैंने इस तरीके से आंवले को घिस घिस के पूरा छोटे-छोटे बारीक टुकड़ों में मैंने इसे कर लिया है। तो इसको आपको क्या करना है, ये देख रहे हैं कि ये जो बारीक टुकड़ा है इसको आपको एक कुछ कोई सूती कपड़ा ले सकते हो या नायलॉन कपड़ा ले सकते हो, उसमें डाल के इसे दबा के इसका रस निकाल सकते हो। तो इस तरीके से आपको निकालना है। कटोरी में मैंने सूती कपड़ा ले लिया है। अब इसके अंदर ये जो आपका कद्दूकस किया हुआ आंवला है उसको ऐसे रख लेना है और उसको अच्छी तरीके से दबा के उसका जितना निचोड़ के उसका रस निकाल सके उसका रस अच्छी तरीके से उसमें से निकाल लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप करेंगे तो आपका क्या है, जो प्योर जो आपका आंवला है जो पानी के साथ आया हुआ वो आपको प्योर आंवला का जूस मिल जाएगा। तो उस आंवले का जूस आपको यूज़ करना है हमें आंवले का तेल बनाने के लिए। तो दोस्तों देख रहे हैं इस वीडियो में किस तरीके से मैं इसे अच्छी तरीके से धीरे धीरे दबा दबा के इसका जितना रस है वो मैं इसे निकाल ले रहा हूँ। तो दोस्तों इस तरीके से आपको आंवले का रस निकाल लेना है। देख रहे हैं आपको कम से कम ये अढ़ाई सौ एम एल मैंने आंवले का रस इस तरीके से निकाला। सोलह सत्रह आंवला में कम से कम दो से अढ़ाई सौ एम एल के आंवले का रस निकल जाएगा। और दोस्तों जो इसका ये जो कद्दूकस की जो कचरा है इसे फेंकना नहीं है, इसे संभाल के सुखा के रख सकते हो। इस पर सुखा के रखने के बाद ये भी काम आएगा दोस्तों। इसका आप मिक्सचर में ग्राइंड करके चूर्ण बना के इसको आप अपने चूर्ण के रूप में इसे यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों अभी क्या करना है आपको, तो फ्रेंड्स आपको एक खाली तपेला ले लेना है, स्टील का ले लो या कोई भी चीज़ का थोड़ा भारी लेना है ताकि उसमें ये आप जो पे रेसिपी बनाने जा रहे हो उसमें अच्छी तरीके से बने। तो मैंने ये स्टील का टोप ले लिया है। तो दोस्तों इसमें आपको क्या करना है, कोकोनट प्योर कोकोनट ऑयल लेना है या पैराशूट का भी ले सकते हो। मैंने ये केरा कंपनी का प्योर कोकोनट ऑयल लिया है। तो मैंने इसमें से आधा लीटर यूज़ कर लिया है मैंने, और आधा लीटर जो रखा है वो यूज़ में ले रहा हूँ। तो दोस्तों जब पतीली गर्म हो जाए तो इसको अच्छी तरीके से इसके ऊपर से जो आधा लीटर तेल है नारियल का इसमें डाल दीजिए। तो हमने नारियल का तेल इसलिए लिया कि इसमें फैटी एसिड होता है, जो इसमें और विटामिन होता है जो आपके बालों को जड़ों के आसपास जमा होने वाला सीबन को ख़त्म कर देता है। तो दोस्तों बालों में ये नमी बनाए रखता है, इसमें विटामिन ई की मात्रा बहुत ज़्यादा होता है जो आपके बालों को मजबूत करता है। तो दोस्तों हमने नारियल का तेल इसलिए लेके आए कि नारियल का तेल बालों को मुलायम बनाता है और चमकीले बनाता है, और नारियल के तेल के इस्तेमाल से आपका बाल का झड़ना कम हो जाता है। दोस्तों ये दो मुँह बालों को भी होने से रोकता है। ये बालों को जो आपका रूखी बाल होता है उसे भी आपको मुलायम बनाता है। ये बालों को ड्राइनेस होता है, ड्राइनेस कम कर देता है और बालों में नमी बनाए रखता है। तो दोस्तों नारियल का तेल आप कोई और भी तेल रख सकते हो, लेकिन नारियल का तेल बालों में एक नया कंडीशनर का काम करता है और बालों को सिल्की और शाइनिंग बनाता है। तो दोस्तों देख रहे हैं कि ये मैंने आंवला का रस जो मैंने निकाला है, अब इसे मैं ये नारियल का तेल थोड़ा सा गर्म हो चुका है, अब इसके अंदर मैं आंवला का ये जूस है इसे यूज़ कर दे कर रहा हूँ। तो इसे अच्छी तरीके से पूरा जो आंवले का कम से कम दो सौ अढ़ाई सौ एम एल था इसमें मैंने डाल दिया। मैं चाहता तो इसके जो कद्दूकस के उसके साथ डाल सकता, लेकिन ये एकदम क्लियर नहीं होता है। तो आपको इस तरीके से करना है, जो आंवला का जूस निकाला हुआ वो नारियल का तेल आपने गर्म किया है वो उसके अंदर डाल देना है। तो आपको इसको धीमी आंच में पकाना है दोस्तों, ज़्यादा आंच फास्ट नहीं करना है क्योंकि इसमें जो विटामिन पोषक तत्व होते हैं वो सारे नष्ट हो जाते हैं। तो आपको धीमी आंच में इसे धीरे धीरे पकने देना है। मिनिमम आपको पंद्रह से 20 मिनट पहले पकाना है। टोटली आपको कम से कम आधा घंटा या 45 मिनट तक धीमी आंच में पकाना और बीच बीच में इसे चलाते रहना है, देखना है कि नीचे पकड़ रहा है कि नहीं। अभी देखो ये आंवला का रस इसके अभी चम्मच के अंदर पानी जैसा दिख रहा है, तो मतलब इसके अंदर जो पानी है, आंवले के अंदर जो मौजूद तत्व, जो पानी, जब तक वो पानी ख़त्म नहीं हो जाते जल के, तब तक इसे आपको पकाना है। ऊपर से पकाने के बाद इसके जो कलर चेंज हो जाएंगे, जैसे आपको हरा कलर से ये तेल जब काले रंग होने हो जाते तब इसको आपको उतारना है। तो आपको बीच बीच में इसे चलाते रहना है। फ्रेंड्स, आंवला आपके बालों को ड्राई होता है, जो स्कैल्प में जो इची की प्रॉब्लम होती है, डैंड्रफ मत होता है, तो ये सारी प्रॉब्लम्स को आपको दूर करता है। तो आंवला खाने से भी बहुत फ़ायदा करता है और आंवला का तेल लगाने से भी बहुत फ़ायदा होता है। दोस्तों फ्रेंड्स, अगर आप आंवला का तेल लगाते हो तो आपके बाल हमेशा के लिए झड़ना बंद हो जाएगा। दोस्तों अगर आप बेटर रिजल्ट चाहते हो तो यह तेल का, तो आपको नहाने से 30 मिनट पहले इस तेल को अपनाना है और अच्छी तरीके से अपने जो मसाज करना है अपने बालों को। तो स्कैल्प के अंदर अच्छी से तरीके जब ये तेल पेनिट्रेट हो जाएगा, इसके लिए आपको आपके बाल जो पतले होंगे, जो कमज़ोर होंगे, वो आपके बाल का जो चमक हमेशा बनी रहेगी। दोस्तों आप वीडियो में देख रहे हैं कि आंवला धीरे धीरे चूरने लगा है और धीरे धीरे पकने लगा है। अभी इसे पकाते रहना धीरे धीरे आंच में, कम से कम 45 मिनट तक इसे पकाए जब तक ये काले ना हो जाए। और जैसे काले होएंगे तो इसे हमें इस आंवले का जो टोप बना हुआ तेल, जो रेसिपी है, उसे उतार लेना है। उतार के दोस्तों इसे साइड में रख लेना, थोड़ा ठंडा हो जाए तब इसे इसे छान लेना है। तो छान लेना है, कोई भी छलनी की मदद से आप इसे छान ले। तो देख सकते हो कि ये तेल किस तरीके से काला दिख रहा है, एकदम देखने में पूरा ब्लैक कलर है। दोस्तों ये तेल आपके बालों को एकदम से काला कर देगा, आपको बालों को घना कर देगा और मुलायम और चमकदार बना देगा। तो दोस्तों इसी तरीके से आपको करना था। दोस्तों अच्छे से इसे छान के अब इसे कटोरी में साइड में रख दो और ये ठंडा हो जाए तो पूरी तरह से, तब इसे 12 घंटे के बाद अपने बालों में इस्तेमाल करना है। तुरंत नहीं इस्तेमाल करना है दोस्तों, इसे 12 घंटे के बाद अपने बालों में इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों इसको 30 मिनट पहले आप नहाने के पहले बालों में लगा सकते हैं, फिर जाके नहाओगे तो आपके बाल में इतना अच्छी चमक आएगी, आपके बाल शाइनिंग बनेंगे और ड्राइनेस आपके बालों का ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों आपको इस तेल को सुबह और शाम लगाना है, मैंने पहले भी बता चुका है। इस तरीके से आप अगर हफ्ते भर करते हो या और महीने भर करते हो तो दोस्तों आपको महीने भर में ज़्यादा फ़र्क दिखेगा। हफ्ते भर में से फ़र्क दिखना शुरुआत हो जाएगा, आपको महीने तक ऐसा करना है। तो दोस्तों जब फ़र्क आपको नज़र आए तो हमेशा के लिए इसको इस्तेमाल करना है। और इसे दोस्तों आप स्टोर करके रख सकते हो कोई भी बॉटल में। मैंने कांच के बॉटल में स्टोर रखा है, लेकिन आपको निकालने में तकलीफ होगा तो दोस्तों आपको क्या करना है, एक छोटे से बॉटल ले लेना है, उसके अंदर थोड़ा सा निकाल लेना है। तो उस तरीके से आप थोड़ा थोड़ा इस्तेमाल कर सकते हो। सुबह शाम यूज़ कर सकते हो। सोने से आप तीस मिनट पहले सोने से लगा लीजिए और सुबह उठ के नहा लीजिए। तो आपके बाल देखोगे कि आपके हाथ आपके बालों के अंदर नहीं फंस रहे हैं, बाल सिल्की हो जा रहे हैं, बाल मुलायम हो जा रहे हैं। और दोस्तों मैं इतना ध्यान रखना कि आपको इस किस तरीके से बचाना है, अगर बाहर जा रहे हो धूप से बचाना है और जो आपके पॉल्यूशन है तो आप कैप लगा सकते हो। तो इस तरीके से आपको बाल को ड्राइनेस होने से बचाना है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो दोस्तों। और बाल में शैम्पू या शैम्पू दोस्तों नहीं यूज़ करना है। अगर यूज़ कर रहे हो हफ्ते में एक बार तो आयुर्वेदिक शैम्पू यूज़ करना है आपको। कोई केमिकल फ्री शैम्पू यूज़ कर सकते हो और केमिकल वाला शैम्पू यूज़ नहीं करना है। गाँव के लोग क्या करते हैं, बाल भी अक्सर साबुन से धोते हैं। दोस्तों साबुन से कभी बाल नहीं धोना है। बाल आपके सिर्फ शरीर ये बॉडी के लिए बना हुआ है, अपने बालों के लिए में बालों में शैम्पू मत लगाइए और बालों में जहाँ तक बोलो तो साबुन मत लगाइए। तो दूसरा लगा रहे हो हफ्ते में एक बार बाल धो रहे हो तो, तो आप कोई आयुर्वेदिक शैम्पू यूज़ कर सकते हो। मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि कोई भी आयुर्वेदिक शैम्पू यूज़ करिए। तो दोस्तों यही था आज का नुस्खा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।